सो इसको दो तरीके से देखते हैं, जैसे लग्न लॉर्ड और सप्तमेश, लग्नेश सप्तमेश का कोई भी संबंध हो, यानी कि दोनों एक दूसरे के साथ में बैठे हो, दोनों एक दूसरे से एक्सचेंज करते हो, तो व्यक्ति को अधेड़ अवस्था में राजयोग मिलता है। अधेड़ समझते हो आप लोग? आप में से कितने लोग अधेड़ हो? हाँ
होने वाले हैं सर।
Middle aged.
हाँ, मिडिल एज, राइट। सो अधेड़ मतलब कि आज आप मान के चलो कि आपका एवरेज एज जो है वो अस्सी है आज के टाइम में। हम अब समझे ना, सतयुग में कुछ और रहा होगा, द्वापर त्रेता में सब अलग रहा होगा। आज के टाइम में हम मान के चलते हैं कि भाई हम अस्सी साल की उम्र को पूर्ण आयु कहते हैं। अस्सी के बाद घर वाले कहने लगते हैं भगवान इनको मुक्ति दे दे, जिससे हमें मुक्ति मिल जाए, है ना। तो इसका मतलब यह है कि शाम को राजयोग मिलेगा। शाम को राजयोग मिलेगा मतलब कि चालीस के बाद आपके जीवन के अंदर तरक्की चालू होगी। And that you can see, because why it is a Rajyoga? Because Lagnesh is a Kendra as well as Trikona, and seventh house is the evening. And that you can see in anybody's chart that whenever Lagna Lord is in the seventh house, वो व्यक्ति छत्तीस के बाद ही राइज करेगा, छत्तीस चालीस के बाद ही राइज करेगा, क्योंकि लग्न लॉर्ड की अच्छी पोजीशन नहीं मानी गई है सेवंथ हाउस में। बट प्रॉब्लम यह है कि वो केंद्र है। लग्न लॉर्ड की अच्छी पोजीशन क्यों नहीं मानी गई है? क्योंकि लग्न का कारक सूर्य है और वो सप्तम में जाकर नीच का हो जाता है। इसलिए जिसका भी लग्न लॉर्ड सप्तम में होता है उसको जीवन के पूर्वार्ध में, उत्तरार्ध में, उत्तरार्ध में तरक्की मिलती है। तरक्की क्यों मिलेगी? क्योंकि केंद्र है। इसलिए ऋषि जैमिनी ने बोला, दो राजयोग बोले हैं, एक जिसका लग्न लॉर्ड और सप्तम का संबंध हो, वो व्यक्ति अपने जीवन के उत्तरार्ध में तरक्की करता है या राजयोग मिलता है, और जिसका लग्न लॉर्ड और सप्तम का संबंध हो उसको अधेड़ अवस्था में विदेश जाकर राजयोग मिलता है। ये दो राजयोग बोले, right. So he has said Rajyoga in foreign soil, विदेश की भूमि पर राजयोग। वो व्यक्ति जिसका कि लग्न लॉर्ड सप्तम से म्यूचुअल संबंध बनाता है उसको विदेश जाकर राजयोग मिलता है। अब आज के टाइम में विदेश is like for us, हमारे लिए दुबई विदेश हो गया, कुवैत विदेश हो गया। हो सकता है जब, जब ऋषि जैमिनी ने ये बोला हो तब विदेश का मतलब यह है कि मैं दिल्ली का वासी हूं और मैं तमिलनाडु में रह रहा हूं, क्योंकि उस समय पर भारत के अंदर भी कई सारे देश थे, अखंड भारत में भी कई सारे देश थे। सो इसके दो इंटरप्रिटेशन है।
Number one is when lagna lord is in the seventh house, seventh lord is in the lagna, आपको व्यक्ति को ये सजेस्ट करना चाहिए कि भैया अपने घर से जितना दूर जाएगा उतना ज्यादा सक्सेसफुल होगा। This is number one. Number two is whenever lagna lord is in the seventh house और seventh lord is in the lagna, आपको उस व्यक्ति को ये सजेस्ट करना चाहिए कि पैंतीस छत्तीस चालीस तक तो गाड़ी धीरे ही चलेगी, उसके बाद बहुत तेज चलेगी, क्योंकि राजयोग ट्रिगर होगा उसके बाद। राइट। तो इसको नटशेल में आप ऐसे बोलोगे, लग्न लॉर्ड का सप्तम से कोई भी संबंध है, लेटर स्टेज में विदेश में जाकर राजयोग होगा। ठीक है। ऋषि जैमिनी ने शुक्र और चंद्र को नेचुरल राजयोग कारक माना है, तो इसीलिए ऋषि जैमिनी ने एक स्पेशल राजयोग दिया है जो कि ऋषि पराशर ने नहीं दिया है। ऋषि जैमिनी ने शुक्र और चंद्र के किसी भी कॉम्बिनेशन को राजयोग करार दिया है। तो जैसे शुक्र चंद्र साथ में हो, शुक्र चंद्र एक साथ हो, as per Rishi Jaimini this is a complete yoga for great prosperity.